Hi everyone, my name is Shahbaz Ali. Welcome back to my channel Tata Steel Vocational Training. Friend, जैसे कि कल मैंने आपको कंप्लीट करा दिया था mechanical supervisor का एक पार्ट जिसको हम बोल बोल रहे थे वाइस के बारे में। तो अब मैं सोच रहा हूँ कि इस पीडीएफ के पीडीएफ के अकॉर्डिंग मैं आपको पढ़ा दूँ, क्योंकि क्या हो रहा है कि बोर्ड में हर एक पार्ट लिखना पड़ रहा है, डिज़ाइन बनाना पड़ रहा है, उससे टाइम भी वेस्ट हो रहा है। तो जो मेरे पास पीडीएफ है मैं पीडीएफ से ही पढ़ा दूँगा आप लोगों को, ताकि आप लोगों को एक अच्छा से विजुअलाइज भी हो जाए कि क्या मैं पढ़ा रहा हूँ। और अगर आप लिखना चाहते हो, नोट्स करना चाहते हो, तो आप प्लीज़ मेन मेन पॉइंट जो मैं बोलूँगा उसे आप नोट्स कर लेना, ठीक है। इससे क्या हो रहा है कि आपको एक अच्छे से विजुअलाइजेशन मिल जाएगा, पिक्चर वगैरह सब इस पीडीएफ में है, तो मुझे बनाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, उतना टाइम वेस्ट भी नहीं होगा। और मैं खुद नहीं चाहता हूँ कि आप लोगों का टाइम वेस्ट हो हर एक चीज़ की वेट करने के लिए, ठीक है। तो एक बार मैं रिवाइज़ कर लेता हूँ आप लोगों को कि mechanical supervisor का मैं पार्ट्स बताया था आपको। कल के बारे में जो मैं बात कर लेता हूँ, एक दो मिनट का टाइम लूँगा, कल का रिवीजन मैं आपको करा दूँ। कल जो मैं आपको बताया था फ्रेंड्स वाइस के बारे में, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो, वाइस एक डिवाइस था जिसको हम लोग यूज़ करते हैं किसी भी मटेरियल को होल्ड करने के लिए, ताकि उसमें हम कोई चीज़ परफॉर्म कर सके, कोई ऑपरेशन कर सके, या तो ड्रिल कर सके, कटिंग कर सके, ग्राइंडिंग कर सके, तो उस चीज़ को हम लोग बोलते हैं वाइस, ठीक है। अब according to type of work मैं आपको बताया दिया था कि टाइप ऑफ वर्क में तीन टाइप के वाइस होते हैं। यहाँ पे आपको अच्छे से फिगर मिल जाएंगे, हर एक पार्ट मिल जाएंगे, आपको आराम से लिखने की ज़रूरत भी नहीं होगी अगर आप इसी पीडीएफ से द्वारा आप पढ़ाई करते हो। थ्री वाइस में बताया था आपको, bench vice, machine vice and hand vice. Bench vice अगर मैं बात करूं तो bench vice में भी तीन तरीका का होता है, मैं आपको दिखा दूंगा। टाइप्स ऑफ bench vice में थ्री टाइप्स था, जैसे कि parallel vice, pipe vice, leg vice, जैसे कि मैं आपको कल पढ़ाया था। bench vice अगर आप लिखना चाहते हो, नोट्स लिखना चाहते हो, तो आप प्लीज़ इसे नोट्स कर लो। bench vice वैसा वाइस जिसको हम माउंट करते हैं बेंच में, तो उसको हम बोलेंगे bench vice, ठीक है। बेंच में माउंट करके उसमें हम लोग वर्क करेंगे। अब ये दिखता कैसे, मैं आपको ये दिखा देता हूँ। देखो bench vice का अगर आप डेफिनेशन मांगोगे तो सेम है। bench vice का जो पहला टाइप होता है उसको बोलते हैं पैरेलल जा वाइस। पैरेलल क्यों बोलते हैं? Because दोनों जा आपस में पैरेलल होते हैं। फिगर मैं आपको दिखाऊंगा। तो ये काफ़ी एसेंशियल इक्विपमेंट्स होते हैं वर्कशॉप में, जो ये कंसिस्ट करता है दो पार्ट्स, दो मेन पार्ट्स करते हैं, जिसको हम बोलते हैं स्लाइडिंग जा या मूवेबल जा एंड स्टेशनरी जा, या उसको हम लोग फिक्स जा बोलते हैं। तो दो जा होते हैं हमारे पास, एक होते हैं जिसको हम स्लाइड कर सकते हैं आगे पीछे, और एक होता है जो फिक्स्ड होता है अपने प्लेस में। तो स्लाइडिंग जा होता है एंड एक मूवेबल जा होता है, और दोनों ही जा एक अच्छे क्वालिटी कास्ट आयरन का बनता है। तो आपको ये भी क्वेश्चन पूछ लिया तो आप बताइए कि दो जो जा है वो किस मटेरियल के बनते हैं, कौन से मटेरियल होते हैं। तो मटेरियल जो होते हैं फ्रेंड्स वो होते हैं कास्ट आयरन, ठीक है। ज़रूर याद रखना, क्वेश्चन में आपको पूछा जा सकता है। कास्ट आयरन से ये दोनों जा बनते हैं।
ये मैं आपको फिगर बताया था कल, आप एक बार रिवीजन कर लो। ये चीज़ को मैं फटाफट बता दूंगा। ये जा है, पैरेलल जा वाइज है, because इसका लाइन इसका लाइन आपस में दोनों पैरेलल होता है, इसलिए हम इसको बोलते हैं पैरेलल जा। अब देखिए ये जो आपका है इसको हम बोलते हैं हैंडल, ये जो होता है इसको बोलते हैं स्पिंडल, ये जो होता है नट बोल्ट होता है ये वाला पार्ट। जो पहला नंबर पे है ये हम बोलेंगे मूवेबल जा, ये जो पार्ट है ये है स्टेशनरी जा, ठीक है। ये आप समझ गए। अगर नहीं समझ आ रहा तो आप प्लीज़ यहाँ देख लेना, one two three four five six, तो छः नंबर का यहाँ इंडिकेशन है, तो आप प्लीज़ इसे पॉज करके ज़रूर इसे याद कर लेना, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। और दोनों जा के बीच में, मतलब ये जा और ये जा के बीच में हम यहाँ पे माउंट करते हैं किसी कंपोनेंट्स को इसमें वर्क करने के लिए, ऑपरेशन करने के लिए, ठीक है। ये तो चीज़ मैं आपको कल बता दिया था। अब हम बात करते हैं पाइप वाइज के बारे में। तो पाइप वाइज भी क्या है, हमारा bench vice का टाइप्स है, सेकंड टाइप्स है। तो पाइप वाइज का मतलब क्या होता है फ्रेंड्स, वैसा वैसा वाइज जिसमें हम लोग पाइप को डाल के वर्क कर सके। जैसे पाइप में अगर आप शेप बनाना चाहते हो, पाइप में ड्रिल करना चाहते हो, या फिर पाइप में किसी भी वर्क करना चाहते हो, उस जा को हम लोग बोलेंगे पाइप वाइज, ठीक है। देखिए आप यहाँ लिखा है this type of vice is use for holding tubes, या तो ट्यूब्स या फिर पाइप, जो ट्यूब्स होते हैं या फिर पाइप होते हैं, इसको हम लोग होल्ड करने के लिए यूज़ करते हैं ताकि इसमें हम लोग कोई ऑपरेशन कर सके। और इसमें कोई चीज़ जानने की ज़रूरत नहीं है, मैं आपको फिगर से ही हर एक चीज़ बता दूंगा ता-, ताकि आप लोगों को एक अच्छे से समझ आ जाए कि पाइप वाइज में क्या कंपोनेंट्स होते हैं और क्यों इसको पाइप, पाइप जा बोलते हैं। देखिए पाइप जा इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये जो जा होता है, क्योंकि इसका शेप ऐसे होता है, राइट, इस टाइप, इस तरीका से होता है। तो ये जो पार्ट है, अब ये देख सकते हो, ये जो हैंडल है सेम वैसे ये स्पिंडल है, ये नट एंड बोल्ट है, और ये जो पार्ट है ये एक जा हो गया जिसको हम बोलेंगे मूवेबल जा, आगे पीछे करेगा। जो आगे में होगा ना, देखो जो हैंडल के साइड में जो जा होगा उसको हम बोलेंगे मूवेबल जा, क्योंकि वही आगे पीछे हम लोग कर सकते हैं हैंडल की मदद से। नट को ओपन करके नट को क्लोज करके आगे पीछे होगा, वो होगा मूवेबल जा। जो नीचे है वो कहलाएगा स्टेशनरी जा, ठीक है। अब देखिए दोनों के बीच में ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट के बीच में हम एक पाइप को लगाए हैं। ये आप देखिए ये पाइप को हम लोग लगाए हैं, इसलिए हम लोग बोलते हैं इसको पाइप जा, because इसका जा का जो शेप होता है वो इस तरीका से राउंड शेप में होता है ताकि इसके अंदर हम लोग पाइप को फिट कर सके, इसलिए हम इसको बोलते हैं पाइप जा। ये हमारा सेम एक्सप्लेनेशन है जैसे मैं आपको बताया था पैरेलल जा में, और ज़्यादा इसका इशू नहीं है। देखो लेग वाइज, लेग वाइज क्या है, मतलब ये type of vice are very popular in older day. अभी के तौर पे हम लोग ले, लेग वाइज को यूज़ नहीं करते हैं, बहुत पहले हम यूज़ करते थे। इसको हम लोग क्या करते हैं ना, इसको हम लोग ज़्यादातर फील्ड में या फिर अगर आपका स्पेस है ज़मीन में, वहाँ पे हम लोग लगाते थे। बहुत पहले काम होता था, अभी इसका काम नहीं होता है, तो लिव that, इसका कोई क्वेश्चन नहीं आने वाला है, बेकार का टाइम वेस्ट होगा आप लोग अभी। अब देखिए मैं आपको बताता हूँ हैंड, हैंड वाइज।
हैंड वाइस क्या होता है, देखो समझ भी, समझ आता होगा आपको। अगर मैं हैंड वाइस बोल रहा हूँ तो हैंड वाइस का मतलब एक ऐसा वाइस जिसको हम लोग हाथ से पकड़ के काम कर सके। अब इसका बहुत सारा डिस्क्रिप्शन में लिखा है कि देखिए हैंड वाइस में क्या है, हैंड वाइस में लिख, ये लिखा हुआ है कि very small jobs hand vice जिसको हम लोग हाथ में पकड़ कर सके। तो वैसा क्या है कि job भी, job का मतलब कोई कंपोनेंट्स बहुत छोटा होगा, ठीक है, उसको हम लोग दोनों का जाम में रख के उसमें हम लोग हाथ से ही काम कर सकते हैं। एक स्मॉल वाइस जिसको हम लोग बोलते हैं hand vice is used for them. It is similar as appearance as a leg vice, it is similar small in size होता है। मैं आपको फिगर दिखा देता हूँ ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ आ जाए। तो देखिए ये है फिगर हमारा हैंड वाइस का, ये है हैंड वाइस का, और ये भी है हैंड वाइस। तो हैंड वाइस में पिन वाइस भी आती है, जहाँ पे हम लोग पिन को लगा के, यहाँ पे देखिए ये इसके अंदर हम लोग पिन लगा के इसमें हम लोग काम करते हैं। और सेम इसमें ये जो नट, जो विंग्स का तरह है ना, ऐसे करके इसको हम बोलते हैं विंग्स बोल्ट। तो इससे हम लोग, इसका मदद से हम लोग टाइट और लूज करते हैं, और ये दोनों के बीच में हम लोग कोई कंपोनेंट्स को लगा के काम करते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं हैंड वाइज। समझ गए? काफ़ी ईजी है, ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जो भी मैं बता रहा हूँ उसको आप रिमेंबर करो, उसको याद रखो और आराम से आप निकाल सकते हो एग्जाम्स या फिर टेक्निकल लैंग्वेज आप सीख सकते हो, ठीक है। देखिए यहाँ पे कुछ लिखा है pin vice, pin vice is use for holding wires. Yes, जो पिन वाइस था, ये जो मैं आपको दिखाया था पहले, ये वाला पार्ट, इसको हम लोग, ये वाला पार्ट, ये जो इसको बोलते हैं हम लोग पिन वाइस, ठीक है। आप इसको देख लो अच्छे से, पिन वाइस को इस तरीके से है। अब ये पिन वाइस हम लोग कहाँ यूज़ करते हैं, देखिए पिन वाइस को यूज़ करते हैं वायर को होल्ड करने के लिए। किसी वायर को अगर मान लेते हैं किसी वायर को होल्ड करें, उसमें कुछ काम कर रहे हैं, तो पिन वाइस का यूज़ करेंगे, ठीक है। Tool makers vice is use for tool making, tool maker for holding small object. Obvious कि वो स्मॉल ऑब्जेक्ट को क्या करेगा, क्लाइंब करेगा, होल्ड करके उसमें हम लोग काम कर सकते हैं, या तो ड्रिलिंग करेंगे या फिर उसमें फिलिंग करेंगे। अब देखिए this vice are made of mild steel, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि अच्छा ये बताइए जो हैंड वाइस है वो किस, uh, किस चीज़ से बनते हैं, वो बनते हैं माइल्ड स्टील से बनते हैं, and which are case hardened, जो प्रोसेस होता है वो केस हार्डेंड से हम लोग करते हैं। अब हम बात करते हैं size of a vice. Vice का साइज क्या होता है, देखिए it is express by the width of the jaw and the maximum opening of the vice. मतलब जो मैं आपको वाइस बताया, देखो पहले पढ़ लो, it is express by the width of the jaw and the maximum opening of the vice. जो मैक्सिमम ओपनिंग का मतलब मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे कि कितना हम लोग इसमें ओपन कर सकते हैं, कितना ओपन कर सकते हैं, तो कितना बड़ा हम लोग पाइप को फिट कर सकते हैं, वही उसका साइज़ बताता है। तो उसी को बोलते हैं हम लोग जा का साइज़ या फिर वाइस का साइज़। समझ गए फ्रेंड्स, काफ़ी इजी था, ज़्यादा हार्ड नहीं है। जो भी चीज़ है मैं आपको पीडीएफ से बता रहा हूँ तो ज़्यादा प्रॉब्लम भी नहीं होगा आपको। अगर लिखना चाहते हो तो आप प्लीज़ वीडियो को पॉज करके लिख लो। अब हम बात करने वाले हैं फ्रेंड्स hammer के बारे में। hammer का मतलब बहुत कोई अपने लैंग्वेज में इसे मार्तुल कहते हैं या फिर आ, कुछ भी कहते हैं। अगर आप कुछ भी कह रहे हो अपने लैंग्वेज में, प्लीज़ मुझे कमेंट करना कि आप लोग hammer को अपने लैंग्वेज में क्या कहते हो। बट मेरे जो झारखंड है वहाँ पे हम जो मैं कहता हूँ वो मार्तुल हम लोग बोलते थे। जब बचपन में थे हम लोग तो मार्तुल से हम लोग बहुत कुछ कांड किए हैं। मतलब मार्तुल को लेकर हम लोग hammer को लेकर, या तो हम लोग जो लट्टू होता है उसको हम लोग फाड़ने के लिए वो यूज़ करते हैं, या फिर कील ठोकने के लिए यूज़ करते हैं। बहुत सारा चीज़ होता है, किसी को चीज़ल है आपके घर पे, या फिर किसी आ, किसी फोड़ने को या फिर उसको काटने को यूज़ करते हैं हम लोग hammer. काटने मीन्स काटने का मतलब कोई शार्प कटिंग नहीं, चीज़ल का मदद से हम लोग उस चीज़ को शार्प करते हैं। hammer का मतलब आपको समझ आया हो, मतलब आपके घर पे भी होगा, आपने देखा भी होगा hammer. बट ये क्यों पढ़ना इंपॉर्टेंट है, because hammer का भी डिफरेंट टाइप्स होता है। तो आप hammer को, लकड़ी का hammer होता है, प्लास्टिक का hammer होता है, आयरन का hammer होता है, तो वो hammer आप कहाँ यूज़ करोगे, कैसे यूज़ करोगे, hammer का साइज़ क्या होगा, वो सारा चीज़ मैं आपको फटाफट करके बता देता हूँ। ठीक है, hammer अगर डेफिनेशन में जानूँ तो hammer बहुत इंपॉर्टेंट हार्ड टूल्स है जिसको हम लोग यूज़ करते हैं striking the head of chisel. Chisel आपको पता है, चीज़ल आपने आपके घर पे भी होगा, इस तरीके से बना होगा, ये चीज़ल होता है। अच्छा सही नहीं बना, मान लेते हैं ये चीज़ल का हेड हो गया, ये ऐसे आता है, ये ऐसे आता है और यहाँ पे थोड़ा शार्प होता है। तो इसके ऊपर हम लोग hammer मारते हैं ताकि कोई भी चीज़ को हम लोग फोड़ सके या फिर वहाँ से हम लोग हटा सके। तो चीज़ल पे हम लोग यूज़ करते हैं। नेल का मतलब जो कील होता है आपके घर पे, आपने देखा होगा इस तरीके से कील होता है, तो कील को दीवार में ठोकने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं hammer. तो सेम वैसे ही है जैसे मैं अपने अपने लैंग्वेज में बता रहा हूँ ताकि आप लोगों को हर एक चीज़ समझ आ जाए। Because अगर मैं इंग्लिश में बताने लगूँ तो डेफिनेटली मुझे ही पता है कि इंग्लिश में ज़्यादातर समझ नहीं आते, मुझे खुद समझ नहीं आते जब भी टीचर्स इंग्लिश में बताते हैं। भाई जब आपको हिंदी आता है तो हिंदी में बताओ ना, why they are explaining in English, right? क्यों इंग्लिश में बताना? अगर हिंदी समझ आता है तो हिंदी में ही बता के बच्चों को समझा दो। इसलिए मैं ट्राई कर रहा हूँ जो भी चीज़ मैं बता रहा हूँ आपको अपने लैंग्वेज में बता रहा हूँ ताकि आप लोगों को ज़्यादा चीज़ क्लियर समझ आ जाए। ठीक है, ऐसा मत सोचना कि मैं आ, कैसा भी वर्ड्स यूज़ कर रहा हूँ, मैं इसलिए यूज़ कर रहा हूँ ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ आए, कभी भूलने की ज़रूरत भी ना पड़े। तो hammer एक टूल है। hammer क्या है? डिवाइस नहीं होता है, hammer एक टूल होता है जिसको हम लोग यूज़ करते हैं। स्ट्राइक का मतलब ठोकना, ठोकते हैं हम लोग किसको? चीज़ल को या फिर कील को। अब इसमें भी डिफरेंट types of hammer आते हैं according to the work to be done, ठीक है। मतलब hammer का कहाँ कहाँ काम करना है उसके अकॉर्डिंग हम लोग इसके टाइप्स भी किए हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए टाइप्स में अगर मैं बात करूँ मतलब कहाँ कैसे वर्क करते हैं, तो hand hammer for bench work and smithy और फोर्जिंग वर्क। हैंड hammer जो hammer हम लोग हाथ से पकड़ के काम करते हैं, तो हैंड hammer कहाँ यूज़ करते हैं? कील को टोकने के लिए, या फिर स्मिथी आप कहीं पे जाओगे आ, कोई लोहेदार जो लोहे का चीज़ें बनाता है या फिर तलवार बनाता है, फिर गर्म करके उसको डिफरेंट डिफरेंट शेप देता है, तो वहाँ पर भी आप देखेंगे बड़े बड़े hammer होते हैं, ठीक है। Sledge hammer and soft hammer. Sledge hammer machine के द्वारा यूज़ किया जाता है, जो बड़े बड़े कंपोनेंट्स में यूज़ करते हैं। बड़े बड़े चीज़ को अगर चेपटा करना हो या फिर उसे शेप बैठाना हो तो स्लेज hammer के यूज़ करते हैं, बड़े बड़े hammer होते हैं। सॉफ्ट hammer जहाँ पे लकड़ी का लकड़ी का hammer होता है या फिर प्लास्टिक का hammer होता है, वो सॉफ्ट hammer में आते हैं। तो ये according to type of work में आता है। अब देखिए classification of hammer. अब हम लोग hammer को कैसे क्लासीफाई करते हैं, मतलब क्या-क्या चीज़ें हम देखते हैं। देखिए सारा चीज़ आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है, जो मैं आपको बता रहा हूँ आप प्लीज़ उसे ही नोट करना। सब कुछ लिखने बैठ जाओगे तो बस आप नोट्स कॉपी ही बनाते रहोगे, आपको कुछ समझ नहीं आएगा, ठीक है। तो classification of hammer, hammer are known according to their weight, ठीक है। hammer को हम लोग क्लासीफाई करते हैं उसके वेट से, उसके कितना वजन है, उसका क्या शेप है, ठीक है। जैसे कि एग्जांपल hammer का अगर क्लासिफिकेशन होगा तो half one and half pound, L B का मतलब होता है पाउंड, ठीक है। बॉल पेन hammer, तो ये जो बता रहा है वो बता रहा है वेट, और ये जो बता रहा है ये बता रहा है शेप, ठीक है। ये जो बता रहा है आपका वेट कितना है, मतलब one and half L B मतलब pound, and ball peen hammer मतलब बॉल के शेप में होगा, बॉल पेन का मतलब बॉल के शेप में होगा, तो वो बता रहा है शेप, तो बॉल पेन hammer. इस तरीके से हम लोग क्लासीफाई करेंगे। अगर मैं बात करूँ मटेरियल का, मतलब जो hammer हमारे घर में होता है वो किस मटेरियल का बनते हैं, तो देखिए मोस्टली जो hammer होते हैं वो बनते हैं कास्ट स्टील से, ठीक है, कास्ट स्टील से। The face and the pen, अब फेस पेन क्या है मैं आपको बता दूंगा अभी, जब मैं hammer का फिगर दिखाऊंगा तो आप लोगों को एक एक चीज़ समझा दूंगा कि hammer का पार्ट्स भी डिफरेंट डिफरेंट तरीके से आपको समझना पड़ेगा, ठीक है। फेस एंड पेन होता है, are grounded, hardened and tempered, but the middle portion is left soft to avoid breakage. Yes, hammer का जो मिडिल पोर्शन होता है वो सॉफ्ट होता है। अभी आपको समझ नहीं आएगा ये चीज़, पहले मैं आपको फिगर दिखा देता हूँ, तब आप आराम से समझ जाओगे। अब देखो common type of hammer for bench work. Bench work क्यों बोला है?
बेंच में रख के हम लोग काम कर सके, मतलब अपने हाथ में पकड़ के अगर कील टोकना है किसी में या फिर कारपेंटर में जाता है तो वो भी hammer यूज़ करता है, लकड़ी के बीच में कील टोक के उसको शेप डालता है, तो उसको हम लोग बोलते हैं बेंच टाइप वर्क। अब following are the different types of hammer. अब मैं आपको यहाँ पे hammer का एक फिगर दिखाता हूँ ताकि आप लोगों को मैं क्लासीफाई कर सकूँ। देखो फ्रेंड्स, एक छोटा सा hammer जो हम लोग कितना सालों से यूज़ कर रहे हैं अपने घरों में, उस चीज़ के बारे में हम लोग को उतना नॉलेज नहीं था, जहाँ पर अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप सोचोगे ओ माय गॉड इसको ये भी कहते थे, मुझे पता नहीं था, राइट। तो ये सब भी होता है फ्रेंड। देखो जो भी हम लोग यूज़ करते हैं वो चीज़ के बारे में पता नहीं होती, फिर भी हम लोग यूज़ करते हैं, राइट। जब हम लोग चीज़ के बारे में जानते हैं तो हम लोग शौक करते हो फाइन, इसको हम लोग ये भी कहते हैं। तो देखिए ये जो है hammer का शेप है, ठीक है। तो hammer आपने देखा है घर पे ऐसे होता है, ये आपका हैंडल हो गया, हैंडल लॉन्ग जाएगा, वो आप बना लेना हैंडल, मैं शॉर्ट करके दिखा रहा हूँ आपको। hammer का आप देखोगे फ्रेंड्स, जो ऊपर का टॉप जो होता है ना, ये बॉल शेप का तरह होता है, इसको हम बोलते हैं बॉल पेन, ठीक है। और हल्का सा जो नेक बना होता है ना, हल्का नेक, इसको हम बोलते हैं पेन नेक। तो ये भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, जो J N T V T I training लेते हैं या फिर जो एग्जाम्स देते हैं, तो उनसे बोला जाता है कि क्लासीफाई करो hammer को और पिक्चर के साथ उनका पार्ट्स भी आप लिखो। तो आपको पार्ट्स के साथ साथ फिगर ही बनाना आना चाहिए। तो देखो ऊपर का जो शेप होता है उसको बोलते हैं बॉल पेन, जो नेक का तरह होता है उसको बोलते हैं पेन नेक, और जो हल्का सा ये जो पार्ट होता है, ये वाला पार्ट चिपटा वाला, इसको हम बोलते हैं छिक, समझ गए। और ये तो आपको पता है, ये जो पार्ट होता है ये उसको बोलते हैं हैंडल, और जो नीचे का हल्का राउंड होता है उसको बोलते हैं पोल नेक, ठीक है। दो नेक होता है, एक ऊपर में होता है एक नीचे में होता है। जो ऊपर वाला होगा बॉल पेन के साइड में इसको बोलेंगे पेन नेक, और जो नीचे वाला होगा उसको हम बोलेंगे पोल नेक। अब ये जो पार्ट होता है ना, ये वाला पार्ट, तो इसको बोलते हैं पोल, और जो नीचे वाला जो पार्ट हो जहाँ से आप ठोकते हो उसको हम बोलते हैं फेस। आप फेस से ही hammer करते हो, ठीक है। फेस का साइज थोड़ा बड़ा होता है तो फेस से ही आप किसी कील को ठोकते हो, ठीक है। और आप देखे होंगे फ्रेंड्स, अगर घर में आपका hammer रहेगा तो आप देखोगे यहाँ पे आपका होल रहता है। होल में जब भी आप hammer को डालते हो तो यहाँ पे आप देखे होंगे hammer को टाइट करने के लिए हमारे पापा क्या करते थे, hammer को टाइट करने के लिए उसमें लकड़ी डालते थे ताकि वो टाइट हो जाए, और जब भी हम हैमरिंग करें, किसी को ठोके या फिर मारे, तो hammer का जो ऊपर का पार्ट है, ये जो पार्ट है वो निकले नहीं। आपने देखा होगा जब भी हम लोग hammer करते थे तो ऊपर का पार्ट निकल जाता था, जो आयरन का पार्ट होता था वो निकल के गिर जाता था। तो उसको हम लोग टाइट करने के लिए हम लोग क्या करते थे, लकड़ी डालते थे या फिर कोई भी ऑब्स्टिकल डालते थे ताकि वो टाइट हो जाए, तो होल होता था। तो इसको, इस होल को हम लोग बोलते हैं आई होल।
समझ गया? काफ़ी इजी समझा है, आई थिंक आपको समझ आ गया हो। फ्रेंड्स अगर ये नहीं समझे तो क्या समझे आप, समझ गए होंगे आप आई थिंक। तो देखिए ये जो दो पार्ट है, ball peen and straight peen. अब पेन का मतलब क्या हो रहा है, यहाँ पे आप देखो दो टाइप्स का होंगे, एक हो गया बॉल पेन हो गया, इसको स्ट्रेट क्यों बोलते हैं, जो ऊपर वाला पार्ट है हल्का स्ट्रेट होगा इसलिए हम बोलते हैं स्ट्रेट पेन। बाकी कोई डिफरेंस नहीं है इसमें। अगर ऊपर में बॉल शेप का तरह होगा तो बोलेंगे बॉल पेन, ऊपर में स्ट्रेट होगा तो इसको हम बोलेंगे स्ट्रेट पेन। बाकी नीचे का जो फेस होता है दोनों का सेम होता है। तो फेस से हम क्या करते हैं, किसी पार्ट्स को ठोक के यूज़ करते हैं। ठोकना मतलब छूट नहीं, मारना मतलब काम करना। बॉल पेन को आप ज़्यादातर यूज़ कहाँ करते हो आप ये भी देख लो, अगर लिखना हो तो लिख लेना। बॉल पेन hammer को यूज़ करते हैं all types of general work and also for convex and concave surface. मतलब कॉन्केव और कॉन्वेक्स सरफेस का मतलब क्या होता है, ये सरफेस का भी यूज़ करते हैं, ये सरफेस भी यूज़ करते हैं। तो ये जो हो गया ये हो गया कॉन्केव, ये हो गया मेरा कॉन्वेक्स। अगर आप साइंस पढ़े हो तो आप ये जान सकते हो कॉन्केव एंड कॉन्वेक्स किसे कहते हैं, ठीक है। Straight peen hammer, straight peen hammer का मतलब सब कुछ सेम रहेगा, ऊपर का जो ये रहेगा जो पोल नेक है वो स्ट्रेट रहेगा, बाकी ये जो पार्ट है आपका ये दोनों सेम रहेगा। तो ये पार्ट आपका स्ट्रेट रहेगा इसलिए हम बोलते हैं स्ट्रेट। इसको हम यूज़ करते हैं stretching and lengthening of metal. आप कभी देखे होंगे अगर मेटल, मेटल वर्कशॉप में जाओ जहाँ पे हम लोग अलमीरा बनाते हैं तो वहाँ भी देखना ये स्ट्रेट पेन hammer का यूज़ करते हैं वो लोग। क्रॉस पेन hammer जहाँ पे क्रॉस हो, क्रॉस इन द सेंस कि इस तरीके से बने रहता है उसको बोलते हैं क्रॉस पेन hammer. अब देखो जो मोस्ट सुटेबल वेट होता है hammer का बेंच वर्क का जो हम लोग यूज़ करते हैं वो वन एंड हाफ पाउंड का होता है, ठीक है। और जो स्मिथी जो वर्क करते हैं, जो लोहार में यूज़ करते हैं, उनका जो वेट होता है दो से तीन पाउंड। जाहिर सी बात है उनका ज़्यादा वेट भी होगा तभी तो वो ज़्यादा यूज़ कर सकेंगे, ज़्यादा मार सकेंगे, ठीक है। अभी क्या है, अभी क्या है, okay, hammers for their other work. Other work का मतलब आपने देखा होगा sledge hammer is most commonly used in smithy work for heavy forging, drawing etcetera. इसका जो वेट होता है फ्रेंड सात से चौदह पाउंड। ये भी क्वेश्चन आते हैं। अच्छा ये बताइए जो स्लेज hammer का वेट कितना होता है, तो सात से चौदह पाउंड तक वेट होता है। या तो ये सिंगल फेस होता है या फिर डबल फेस होता है, ठीक है। सॉफ्ट hammer, सॉफ्ट hammer का मतलब क्या, नाम से ही पता लग रहा है, सॉफ्ट का मतलब लकड़ी का बना होगा या प्लास्टिक का बना होगा, ठीक है। ये ज़्यादातर यूज़ करते हैं हम लोग job को, किसी भी काम को फिनिश करने के लिए। फिनिश का मतलब आपका वो चीज़ बन चुका है। आप देखना कभी भी अलमीरा दुकान पे जाओ आप, ठीक है, अलमीरा जहाँ बनता है, फिर जो शीट वगैरह बनाते हैं वहाँ पे देखना आ, जो भी शीट होगा अगर वो ऊपर नीचे होगा तो hammer को मार के एकदम सीधा कर देता है, ठीक है। तो वहाँ पे यूज़ करें हम लोग सॉफ्ट hammer. आप घर पे भी यूज़ किए होंगे, अगर आप आपका घर बनता होगा, कंस्ट्रक्ट होता होगा तो वहाँ भी देखना, तो जो भी चीज़ आपका ऊपर नीचे होगा तो हम लोग सॉफ्ट hammer का यूज़ करके उसको हम प्लेन कर देते हैं। तो सॉफ्ट hammer किस चीज़ से बनते हैं आप ये भी देख लो, they are made of copper से बनते हैं, रबड़ से भी होता है, लीड का भी होता है, एंड वुडन hammer जो मैं आपको पहले बताया था, लकड़ी का hammer भी हम लोग यहाँ पे यूज़ करते हैं, जिसको हम बोलते हैं मैलेट, ठीक है। समझ आ गया? नहीं समझ आया तो डेफिनेटली आप समझ लेना, ये काफ़ी हार्ड नहीं है जो मैं समझा रहा हूँ, काफ़ी ईजी है, बट हाँ काफ़ी ईजी भी काफ़ी हार्ड पड़ जाते हैं अगर आप सही से नहीं समझो तो। देखो ये मेरा आ, ये बता दे रहा हूँ, ये स्लेज hammer डबल फेस क्यों बोले थे, ऊपर भी फेस होगा नीचे ही फेस होगा, मतलब ऊपर भी फ्लैट होगा नीचे भी फ्लैट होगा, तो डबल फेस hammer है। ये मैं आपको बताया, क्रॉस पेन पहले बताया था आपको, इस तरीके से होगा। अगर मैं थ्री डी डायग्राम से देखूँ तो इस तरीके से होगा क्रॉस पेन hammer. बाकी सब सेम होता है, ऊपर नीचे करके थोड़ा डिफरेंस रहता है, आपको समझ आएगा। ये होता है मैलेट, ये लकड़ी का होगा, प्लास्टिक का होगा, इसको हम बोलते हैं मैलेट। आपने लकड़ी का भी देखा होगा, इस तरीके से मार के हम लोग शीट को प्लेन करते हैं, चपटा कर देते हैं, ठीक है। क्रॉस सेक्शन शोइंग आई, ये कभी यूज़ मैं देखा नहीं हूँ, आपने देखा तो बता देना। Hammer हैंडल ऑफ शाफ्ट, ये आपको पढ़ना है तो प्लीज़ आप इसे पॉज करके पढ़ लेना, मैं पूरा चीज़ नहीं बताने वाला हूँ because काफ़ी इन्फॉर्मेशन मैं आपको नहीं देने वाला हूँ। अगर सब कुछ मैं देने लगा तो जो इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स मैं आपको वही बता रहा हूँ, ऐसा मत समझना, आपको पढ़ना है तो पॉज करके ज़रूर लिख लो या फिर पढ़ लो, ठीक है। देखिए आज तो मैं आपको hammer तक ही बताऊंगा, कल मैं आपको बता दूंगा चीज़ल के बारे में, चीज़ल क्या है, किसे कहते हैं, चीज़ल का टाइप्स क्या है। चीज़ल भी आपको अपने घर अपने घर में देखे होंगे, तो चीज़ल का मैं आपको कल बता दूंगा वीडियोस में, क्योंकि एक ही वीडियोस में अगर मैं पूरा बताए रहूँगा तो आपको बहुत ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा और बोर भी हो जाओगे, तो इसलिए मैं आपको बोर नहीं करना चाहता, मैं खुद बोर नहीं होना चाहता, because अभी रात के अप्रॉक्सीमेट I think दो ढाई बज रहे हैं, मैं आपके लिए वीडियोस बना रहा हूँ। मैं भी job करता हूँ तो मेरे को टाइम नहीं मिल पाता है हर एक चीज़ पार्ट कवर करने के लिए, तो प्लीज़ मुझे आ, ये मत समझना कि मैं वीडियोस नहीं डालता हूँ। जब मुझे टाइम मिलता है डेफिनेटली मैं हर रोज़ डालूँगा ही आप लोगों के लिए। तो प्लीज़ अगर आप न्यू हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और लाइक कर देना ताकि मुझे सपोर्ट मिल जाए। एंड अगर आप किसी चीज़ में अप्लाई कर रहे हो job के लिए तो प्लीज़ मुझे इन्फॉर्म कर देना, so that I will help you out. अगर tata steel में काम करना चाह रहे हो किसी वेंडर के अंदर तो प्लीज़ मुझे कमेंट करना या फिर टेलीग्राम का मैं लिंक दे दिया हूँ डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से ज्वाइन कर लो। मेरे काफ़ी फ्रेंड्स वहाँ पे job कर रहे हैं। अगर आप जमशेदपुर से हो तो काफ़ी अच्छा है क्योंकि डायरेक्टली मैं कांटेक्ट दे दूँगा, आप उनसे बात कर सकते हो, मिल भी सकते हो, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि because मैं भी जमशेदपुर से हूँ तो कभी आऊँगा तो आप लोगों से ज़रूर मिलूँगा, बट यस अगर मैं सब कुछ वीडियो बना रहा हूँ तो आप लोगों के पढ़ने के लिए बना रहा हूँ। बहुत छाट दिया मैंने, ठीक है फ्रेंड्स, मुझे भी जाना है सोने, अपलोड करके वीडियोस। मिलते हैं कल एक वीडियोस में, तब तक के लिए अलविदा to all. Thank you friends, have a nice day.